चलिए दोस्तों चालू करते हैं आज की भी tech news and like every day आज भी आपके लिए क्या जबरदस्त Tech News लेके आए हैं, देखते रहिए, एंड तक देखिए, मजा आने वाला है आपको। लेकिन Tech News चालू करने से पहले दोस्तों, अगर पहली बार हमारे चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन आपको मिल जाए जैसे ही हम वीडियो अपलोड करते हैं। एंड अनफॉर्चुनेटली दोस्तों एक चीज रह गई कल, पोल डालना, पोल नहीं डाला तो कोई क्या करे, अब भूल गए तो भूल गए, हम भी ह्यूमन बींग्स हैं तो गलती तो हमसे होती है, वैसे उसके लिए वेरी वेरी सॉरी, आज से नहीं भूलेंगे, that's a promise. लेकिन दोस्तों Mitron App, आप और हम जैसे मित्र हैं वैसे Mitron App जो है, जो टिकटॉक का क्लोन है, फिर से आ गया है गूगल प्ले स्टोर के ऊपर। वेरी सरप्राइजिंग, जी हाँ, it is developed, ये एक स्क्रिप्ट थी जो डेवलप की हुई है एक पाकिस्तान डेवलपर ने और इधर खरीदी हमारे जो भी डेवलपर होंगे उसमें, और वैसे के वैसे डाल दी थी इसलिए निकाल दिया है। अब कुछ चेंजेस लेके आ गए हैं शायद Mitron App में, जिसकी वजह से गूगल ने वो अलाउ कर दिया है प्ले स्टोर के ऊपर। वैसे क्या लगता है आपको? You have to tell me today in the comment section. वैसे और एक इंसेंटिव भी है दोस्तों, अगर आप एक घंटे के अंदर ये वीडियो जब लाइव जाता है उसके एक घंटे के अंदर कमेंट करोगे तो ऑब्वियसली मेरी तरफ से थोड़े से रिप्लाई, थोड़े से हार्ट्स वगैरह मिलते हैं। लेकिन कमेंट ये कीजिए कि Mitron App अब आप डाउनलोड करने वाले हो क्या, because that is important, I want to know आपको क्या लगता है, टिकटॉक छोड़ के आप मित्रों पे शिफ्ट होंगे? वैसे टिकटॉक, जी हाँ। और दोस्तों जैसे मैंने कहा था वैसे ही हुआ। वैसे कल न्यूज आ गई थी, Jio प्लेटफॉर्म में सिक्स्थ इन्वेस्टमेंट आ गई है, पिछले डेढ़ महीने में छठी इन्वेस्टमेंट है दोस्तों। सोचिए 9000 करोड़ के ऊपर, 9093 करोड़ इतना इन्वेस्ट किया है सऊदी अरेबिया बेस्ड मुबदला इस कंपनी ने। Oh my God, they have got more than 80,000 crore rupees Jio platforms. अब देखिए हमारे लिए क्या है, ये अच्छी बात है, it is good, improve the infrastructure, give us good internet. पहले जैसे था वैसे Jio का इंटरनेट अब नहीं रहा है, लेकिन ये सब इन्वेस्टमेंट आ रहे हैं तो इंफ्रास्ट्रक्चर में डालिए, थोड़ा इंटरनेट हमें अच्छा दीजिए, इनफैक्ट फाइव जी जल्दी लेके आ जाइए, that will be the top of the list. वैसे दोस्तों गूगल का जो Android 11 आने वाला है उसका जो लॉन्च इवेंट था वो तो पोस्टपोन हो गया है, लेकिन एक फीचर आया है जो ज़्यादा डिफिकल्ट करता है आपको ऐप्स इंस्टॉल करना, थर्ड पार्टी ऐप्स। जी हाँ, प्ले स्टोर से इंस्टॉल करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन Android 11 का एक नया फीचर है जहां पे आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड, जैसे आपने एपीके लेके आ गए बाहर से और इंस्टॉल कर दिया, अब वैसे पॉसिबल नहीं है, थोड़ा मुश्किल कर दिया, करने को आएगा लेकिन थोड़ा मुश्किल ज़रूर हो गया है। बहुत सारी कंपनीज बहुत सारे टीवीज लेके आ रही है। जी हाँ, रियलमी ने लॉन्च कर दिया। अब टीसीएल ने कहा है कि उनके QLED सीरीज के, मतलब QLED टीवीज वो लेके आने वाले हैं 55 इंचेस से लेके 75 इंचेस तक। जी हाँ, अलग-अलग साइजेस में होंगे, 55, 65, 75 QLED होने वाले हैं। That means इसका पैनल बहुत ज़बरदस्त होगा। हम भी कोशिश करेंगे, हमारे हाथ लग गया तो आप तक पहुंचा देंगे unboxing and first impression. Yes, TCL TVs. वैसे छोटा सा रिमाइंडर दोस्तों, अगर Tech News अच्छी लगती है लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, नहीं अच्छी लगती है no problem, just keep watching.
और दोस्तों ये पैंडेमिक की वजह से बहुत सारी चीजें उलट पुलट हो गई है, डीले हो रहे हैं बहुत सारी चीजें, और वैसे ही हो गया है आईफोन 12 का लॉन्च इवेंट। जी हाँ, ऑफिशियली नहीं बताया, लेकिन सब जगह पे यही खबरें हैं कि आईफोन 12 जो जनरली आईफोन सीरीज जो है जनरली सितंबर में जो लॉन्च होती है वो डीले हो जाएगी। यस, बहुत सारे उनके जो कंपोनेंट मैन्युफैक्चरर्स थे वो बंद थे, जिसकी वजह से डीले हो गए कंपोनेंट्स मैन्युफैक्चरिंग, और उसकी वजह से आईफोन 12 सीरीज जो है ये भी डीले होने वाली है। Not good news, no. और दोस्तों अगर आप PUBG PC पे खेलते हो तो फ्री हो गया है वो। यस, फ्रॉम फोर्थ टू एट्थ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। लेकिन वैसे दोस्तों आपको बता दूं, पबजी की जो पॉपुलैरिटी है पीसी के ऊपर घटती जा रही है। लोग जो प्लेयर्स हैं वो छोड़ के जा रहे हैं पबजी को, कह रहे हैं कि बहुत सारे बॉट्स वगैरह अब आ गए हैं इसके अंदर। और दूसरा भी रीजन है, वैलोरेंट आने के बाद, जी हाँ पिछले हफ्ते मैंने खबर दी थी आपको, वैलोरेंट ये गेम पे बहुत सारे लोग शिफ्ट हो रहे हैं और पबजी छोड़ रहे हैं, और इसीलिए शायद पबजी फॉर पीसी फ्री कर दिया है कुछ चार पांच दिनों के लिए। वैसे अभी भी आप इंटरेस्टेड हो तो जरूर जाके देखिएगा। वन प्लस क्या क्या लेके आएगा ये पता नहीं है, बट कम्युनिटी को वो सही में बहुत जबरदस्त एंगेज करते हैं दोस्तों। अब ऐसी खबर आ रही है कि OnePlus 8T के साथ वो करने वाले हैं कम्युनिटी डिजाइंड जैकेट लॉन्च। जी हाँ, मतलब जैकेट जो है ये आप, मतलब जो वन प्लस की कम्युनिटी है वो वो डिजाइन करेगी और वो लॉन्च करेंगे। और दूसरी बात, बेचेंगे नहीं इसे, सिर्फ जो कम्युनिटी है वही उसे ले पाएगी, या फिर शायद वन प्लस दे भी दे एज प्राइजेस वगैरह, बट कम्युनिटी डिजाइंड वन प्लस के जैकेट्स, इजंट दैट इंटरेस्टिंग? ऐसे OnePlus 8T भी आ रहा है, इसका मतलब that was a given. OnePlus के बारे में ये बात कर रहे हैं तो बता दूं दोस्तों कि OnePlus 8 Pro के DxO Mark scores आ गए हैं and it is one of the top 10th, in fact 10th position पे आ गया है। उसका स्कोर आया है 119 और इस स्कोर के साथ दोस्तों डेफिनेटली वो बीट करता है iPhone 11 Pro Max को, उसके बाद में Galaxy S20 Plus ऐसे फोन्स को जो 11, 12, 13 नंबर पे हैं। वैसे टॉप की अगर टॉप 10 में देखोगे तो Huawei Honor के ही कुछ 5-6 फोन्स आ गए हैं दोस्तों, but 119 is definitely a good score. Infinix और भी फोन्स ला रहा है उनके अब स्मार्ट सीरीज में, Infinix smart series 4, smart 4 series ऐसे एक नया फोन आने वाला है, ऐसे कहा जा रहा है, बहुत ही जल्दी लॉन्च करेंगे। ये भी P22 इस प्रोसेसर पे होगा, ये भी P22, P22 दोस्तों दो ढाई साल पुराना प्रोसेसर है और अभी भी इन्फिनिक्स उसी पे है। मतलब पिछले 3 4 5 फोन्स जो लॉन्च किए हैं यही P22, A22, P22, A22 इसी प्रोसेसर्स के ऊपर आए हुए हैं। लेकिन तीन जी बी रैम है, थर्टी टू जी बी स्टोरेज है। और याद रखिए इन्फिनिक्स के फ़ोन अच्छे प्राइस पे आते हैं शायद, और ये जो स्मार्ट सीरीज है वो छः सात हज़ार इस प्राइस रेंज में होते हैं। आने के बाद सब कुछ आपको ज़रूर बताएंगे।
और Realme वॉच शायद आप लोगों को बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आज Realme ने अनाउंस कर दिया है कि पहले सेल में कुछ ही मिनटों में, शायद दो या तीन मिनटों में पंद्रह हजार यूनिट्स बेचे गए। Fifteen thousand Realme watch sold in first sale. और जो दूसरा सेल होने वाला है, अगर आपको नहीं मिला है तो जून नाइन्थ, जून नाइन्थ को बारह बजे, जी हाँ, ट्वेल्व ओ क्लॉक होने वाला है sale. So it is actually a good watch, मतलब इस प्राइस रेंज में it is really a great budget smart watch. अगर उसका अनबॉक्सिंग फर्स्ट इंप्रेशन नहीं देखा है तो जरूर देखिएगा। और दोस्तों Mi Notebook के बारे में हर रोज एक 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 दो लीक्स आते जा रहे हैं। मनु कुमार जैन जी ने आज एक तो बॉक्स दिखा दिया, होराइजन एडिशन, होराइजन एडिशन मतलब होराइजन डिस्प्ले वगैरह कुछ होने वाले हो, वो भी पहले बता दिया था, दिया था। लेकिन Mi Notebook आ रहा है एंड ये भी बताया दोस्तों आज उन्होंने कि आई सेवेंथ टेंथ जनरेशन पे होने वाला है। इसका मतलब एक क्लियर है कि लेटेस्ट कोर्स होने वाले हैं, लेटेस्ट प्रोसेसर होने वाला है इसमें, लेकिन वो इंटेल का होगा। आई वॉज होपिंग कि A M D four thousand series पे वगैरह लॉन्च कर दे, लेकिन ऐसे नहीं है, इंटेल के प्रोसेसर्स पे ही होने वाला है मी, Mi Notebook, मी रेडमी नहीं, Mi Notebook, यस। और दोस्तों फाइनली Redmi 9 जो पिछले दो तीन दिनों से हम बात कर रहे हैं उसका बॉक्स आ गया है, उसके कलर्स आ गए हैं, उसके वेरिएंट्स बाहर आ गए हैं लॉन्च के पहले ही। ऐसे कहा जा रहा है कि जून ट्वेंटी फिफ्थ के अराउंड ये लॉन्च होने वाला है। तीन कलर्स में आने वाला है, कुछ ब्लैक है, ब्लू है और ग्रीनिश कलर वगैरह दिख रहा है। Three G B plus thirty two G B, four G B plus sixty four G B, ऐसे अलग अलग दो वेरिएंट्स होने वाले हैं। और प्राइस जो है दोस्तों वो hundred and forty dollars and hundred and fifty dollars ऐसे कही जा रही है। इसका मतलब कुछ दस हज़ार दो सौ रुपये थ्री जी बी वेरियंट के लिए होगा एंड फोर जी बी वेरिएंट के लिए कुछ ग्यारह साढ़े ग्यारह हज़ार होगा। ठीक है, आने के बाद आपको सब कुछ बताएंगे। वैसे क्वाड कैमरास भी है इसमें, नॉट बैड प्राइसिंग। चलिए दोस्तों, Tech News होती है खत्म और सेल जो फ्लिपकार्ट के ऊपर चल रहा है, एक दो सेल चल रहे हैं, उसका आज आखिरी दिन है, उसकी लिंक्स मैं कुछ दे रहा हूं, ऑफर्स के जरूर देख लीजिएगा। वक्त होता है Trakin Tech ट्रेजर हंट का। जी हाँ, कुछ दिखा आज की Tech News में, इधर उधर आजू बाजू आगे पीछे अगर दिखा तो जाइए कमेंट सेक्शन में हैशटैग टी टी डी एच डालिए, टाइम स्टैम्प डालिए, स्पेसिफिकली हमें बताइए आपने क्या देखा, क्योंकि अगर आप सही हो आप जीत पाओगे पेटीएम का गिफ्ट वाउचर। और कल के हमारे पेटीएम गिफ्ट वाउचर के विनर हैं गीता दुबे। कंग्रेचुलेशंस गीता जी, भेज दीजिए आपका पेटीएम का मोबाइल नंबर, हम भेज देंगे आपको आपका Paytm gift voucher. And now time for the most important segment of this tech news, आपका नाम लेने का, हमारे सुपरस्टार्स का नाम लेने का। कल के हमारे तीन सुपरस्टार फीचर्ड कमेंटर्स हैं अजय सिंह, एप्पी शाह और जॉयदीप मुजुमदार। कंग्रेचुलेशंस, लवली कमेंट्स दोस्तों। ऐसे ही रोज कमेंट्स लिखते रहिए, ऐसे ही रोज मैं आपके कमेंट्स पढ़ता रहूंगा, ऐसे ही आपका नाम लेता रहूंगा और आपको हार्ट्स और रिप्लाई देता रहूंगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट है कमेंट्स करना। And thank you, I really need to say thank you. आप लोगों ने सही में बहुत कमेंट्स किए हुए हैं, कोशिश करता हूं दोस्तों आपको हार्ट्स और रिप्लाई दे सकूं। या चलिए दोस्तों, इसी के साथ हमारा Trakin Tech News episode number 744 खत्म होता है इधर ही। अच्छा लगा लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं है वो कर दीजिएगा, शेयरिंग करना आपके हाथ में है, रिमाइंड करना मेरे हाथ में है। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.